हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। तो आज हम लोग जो है क्वेश्चन पेपर फोर करने वाले हैं मैथ्स सेकंड का, पार्ट सेकंड का, ठीक है। Navneet का प्रैक्टिस सेट मैंने पार्ट फर्स्ट के अंदर paper first, paper second, paper third, paper four तक करा दिया है। वो वीडियो अगर आपने नहीं देखा तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाइए चेक करिए और पूरा वीडियो देखिए। पेपर सेकंड के अंदर भी मैंने तीन पेपर पूरा कंप्लीट सॉल्व कराया, अगर आपने नहीं देखा तो वो वीडियो भी आप ज़रूर जाइए और देखिए, ठीक है। पहला क्वेश्चन जो है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होता है, चार के चार क्वेश्चन करना रहता है, कंपलसरी है। आ जाते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करते, पहले क्वेश्चन को देखते हैं आपका, ठीक है। कई लोगों का प्रीलियम भी स्टार्ट हो गया होगा, ठीक है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये सब, इसी टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम में आने के चांसेस रहते हैं ज़्यादातर, ठीक है। चलो देखते हैं यहाँ पे कि इन द फिगर बी डी जो दिया है एट सेंटीमीटर और बी सी जो दिया है ट्वेल्थ दिया है, यहाँ से लेकर यहाँ तक दिया है ट्वेल्थ, यहाँ से लेकर यहाँ तक दिया एट, और अपने को फाइंड करना है A B D upon A D C, इन दोनों का रेशो फाइंड करना है, ठीक है। अब ए जो है कॉमन साइड है, ए कॉमन पॉइंट है, वर्टेक्स जो है कॉमन है ए बी डी के लिए। ए बी डी कौन सा है, ये वाला ट्राइंगल, इस ट्राइंगल की अगर बात कर ले ए बी डी, ये जो ट्राइंगल दिख रहा है ये, और दूसरा ट्राइंगल है A D C, A D C की बात करो तो ये जो हो गया आपका ए डी सी हो गया, ठीक है। अब दोनों में वर्टेक्स क्या है, कॉमन है, यानी कि इन दोनों का हाइट क्या है, कॉमन है। जब हाइट कॉमन होगा तो पहले वाले का एरिया अपॉन दूसरे वाले का एरिया इक्वल टू होता है पहले वाले का बेस अपॉन दूसरे वाले का बेस। तो पहले वाले का बेस क्या है, यहाँ पे अगर देखेंगे तो पहले वाले का बेस देखो, गौर करो आपको समझ में आएगा। पहले वाले का बेस क्या है, बी डी, पहले वाले का बेस क्या है, बी डी, दूसरे वाले का बेस क्या है, डी सी, दूसरे वाले का बेस क्या है, डी सी, है ना। पहले ट्राइंगल का base B D upon D C हो गया, क्लियर हो गया। अब ये आठ दिया है, पहले वाला कितना दिया, एट दिया है, दूसरे वाला डी सी नहीं दिया, बट ये पूरा यहां से लेकर यहां तक है ना, पूरा कितना दिया, बारह, और यहां तक आठ दिया है, तो बारह में से क्या करोगे, आठ को माइनस कर दो, ठीक है। बीसी कितना दिया, यहां से लेकर यहां तक कितना दिया है, आठ दिया है, बारह दिया सॉरी, तो ट्वेल्थ में से एट को माइनस कर दो तो क्या आएगा, यहां तक डीसी कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। तो अपने को समझ में आया डीसी कितना आया, चार। अब फ्रैक्शन करो, अब इसको सॉल्व कर लो आप, फोर टू जा एट, फोर वन जा फोर, तो रेशो क्या है, टू और वन का रेशो आ गया। तो आंसर कौन सा आएगा अपना, ये आपका आंसर आ गया बी वाला। तो ऑप्शन बी हमारा जो है राइट आंसर है, क्लियर। यहाँ पे हाइट सेम था, है ना, और कभी-कभी होता है बेस कॉमन रहता है, यहाँ पे हाइट कॉमन था, ठीक। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। इन साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल, अब यहाँ से क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड में क्या दिया, in a cyclic quadrilateral ABCD, तो एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बना देते हैं एबीसीडी। तो ये हो गया आपका एबीसीडी बनाना है, तो यहाँ पे हो गया आपका A B C D, A B C D. Cyclic quadrilateral में आप लोगों को मालूम होगा कि आमने सामने वाले जो एंगल होते हैं उनके सम कितने होते हैं, वन एटी होता है, यानी कि ए और सी का जो सम होगा वो कितना होगा, वन एटी होगा। कितना होगा, वन एटी होगा। तो हम लोग लिख सकते हैं angle A plus angle C equal to कितना होगा, वन एटी।
ठीक है, ये होगा। अब यहाँ पे क्या है, देखो इसको, इसका मतलब ये है कि इसको अगर मैं x ले लूँ, यहाँ पे क्या लेता हूँ, एंगल ए को क्या लेता हूँ मैं, x ले लेता हूँ, एंगल ए को मैं लेता हूँ x, angle C को ले लेता हूँ y, इसको क्या लेता हूँ, y ले लेता हूँ। तो इसका मतलब ये है कि x plus Y कितना होगा, 180 होगा, क्योंकि आमने सामने वाले का सम कितना होता है, 180 होता है। ये क्लियर हो गया। अब आपको मालूम क्या करना है, मेजर ऑफ सी मालूम करना है। क्या मालूम करना है, मेजर ऑफ सी, तीसरे का मेजर मालूम करना है। सी मतलब आपको वाई मालूम करना है। क्या मालूम करना है आपको, आपको ये मालूम करना है। अब क्वेश्चन में आ जाओ, twice the measure of A is thrice the measure of C, ठीक है। मेजर ऑफ का ट्वाइस जो है is the thrice of measure of C. इसका मतलब ये है कि ए का जो ट्वाइस है वो इक्वल किसके, थ्राइस ऑफ सी, सी के थ्राइस के इक्वल है। ए का ट्वाइस यानी ए कितना है टू एक्स, ए कितना है टू, टू एक्स इक्वल होगा किसके, थ्राइस यानी कि सी के थ्री टाइम्स के इक्वल होगा। क्लियर हो गया। अब इसको इस तरफ लाओ, जब इसको इस तरफ लाओगे तो two x minus three y हो गया इक्वल टू जीरो हो गया। बट अपने को जब सॉल्व करना रहता है, ये लीनियर इक्वेशन आपने पढ़ा होगा, तो कोएफिशिएंट क्या होता है, सेम बनाना पड़ता है। यहाँ पे एक्स है, यहाँ पे वाई है, ठीक है। अब मेरे को कैंसिल क्या करना है, अपने को आंसर चाहिए वाई वाला, यानी कि सी वाला आंसर चाहिए। तो सी वाला आंसर चाहिए तो मेरे को क्या करना पड़ेगा, वाई को ऐसे रखना पड़ेगा, कैंसिल कौन सा करना पड़ेगा, एक्स वाला यानी कि ए वाला। तो मैं क्या करूंगा, इसको टू से मल्टीप्लाई करूंगा। जब टू से मल्टीप्लाई करोगे तो ये बन जाएगा टू एक्स, फिर टू वाई, फिर अठारह का डबल कितना हो गया तीन सौ साठ, ये हो गया तीन सौ साठ। अब ये हो गया आपका two x two y plus, अब कैंसिल करना है तो क्या करोगे बताओ मुझे, है ना, ये कैंसिल करना है तो क्या करोगे, माइनस। जब माइनस करोगे तो ये माइनस हो जाएगा, ये प्लस किस में चेंज हो जाएगा, माइनस में चेंज हो जाएगा, ये भी माइनस में चेंज हो जाएगा, ये दोनों हो गया कैंसिल, तीन दो पाँच हो गया फाइव वाई, और ये कितना हो गया माइनस थ्री सिक्सटी। अब देखो दोनों तरफ माइनस है, अब दोनों तरफ माइनस है तो माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, और यहाँ पे आएगा three sixty divide by five, three sixty divide by five. अब फाइव से डिवाइड कर लो आप, तो फाइव से डिवाइड करोगे तो फाइव का टेबल पढ़ो, फाइव कितना हो गया, फाइव का टेबल पढ़ोगे तो फाइव सेवन जा, है ना, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, कितना आया रिमेनिंग वन आया, ठीक है, फाइव टू जा टेन, तो वाई की वैल्यू कितनी आ गई सेवेंटी टू, तो वाई की वैल्यू कितनी आ गई सेवेंटी टू, मतलब बी वाला हमारा आंसर हो गया, बी हमारा आंसर हो गया। ये क्लियर हो गया। अब सेकंड क्वेश्चन की तरफ आते हैं, थर्ड क्वेश्चन की तरफ, the slope of line passing through points P and Q is, तो स्लोप मालूम करने बोला है, तो इसको ले लो आप एक्स वन, ये हो गया आपका वाई वन, ये हो गया एक्स टू, और ये हो गया आपका वाई टू। फार्मूला सभी को मालूम है स्लोप का, क्या स्लोप का फार्मूला है, Y two minus Y one, X two minus X one, ये फार्मूला है, ये बात सबको मालूम है। अब वैल्यू पुट करो, अगर मैं वैल्यू की बात करूँ तो वाई टू कितना हमारे पास, वाई टू है माइनस वन, ठीक है, वाई टू क्या है माइनस वन। अब यहाँ पे वाई वन कितना है, तो वाई वन बात करेंगे हम लोग, तो वाई वन है फाइव, वाई वन है अपने पास फाइव है, ठीक है, डिवाइड बाय एक्स टू कितना हमारे पास फोर है, तो यहाँ लिखोगे फोर, माइनस करोगे माइनस थ्री हो गया, इतना क्लियर हो गया। अब फाइव और वन कितना हो गया, फाइव और वन सिक्स हो गया, और माइनस करोगे ब्रैकेट ओपन होगा तो चार और तीन सात हो गया, तो सिक्स अपॉन सेवन ये आपका आंसर आएगा। ये आपका आंसर कहाँ है, सिक्स अपॉन सेवन, ये आपका ये आंसर है, दिख रहा है आपको सिक्स अपॉन सेवन यहाँ दिया है, तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। माइनस माइनस प्लस सिक्स हो गया, ब्रैकेट ओपन होगा तो माइनस और माइनस का मल्टीप्लाई होगा तो क्या होगा, प्लस होगा, तो ये सेवन आ गया, क्लियर। चलो आगे देखते हैं question number four, question number four अपने को करना है। Volume of cube is two centimetre, है ना, वॉल्यूम ऑफ क्यूब क्या दिया है, volume of a cube of two centimetre, volume of a cube of is two centimetre is, यहाँ पे साइड दिया है, ये एक्चुअली साइड दिया है, सही से सेंटेंस नहीं दिया है। वॉल्यूम ऑफ क्यूब अपने को फाइंड करना है, सेंटेंस में थोड़ा सा मिस्टेक है। तो अगर टू सेंटीमीटर उसका साइड है तो वॉल्यूम कितना होगा, तो वॉल्यूम मालूम करने के लिए क्या होता है, आप साइड का क्या होता है, पावर थ्री होता है, साइड का क्यूब करोगे तो आपका क्या निकल जाएगा, वॉल्यूम हो जाएगा, क्यूब का वॉल्यूम निकल के आ जाएगा, क्लियर। तो साइड कितना दिया अपने पास, टू सेंटीमीटर, टू सेंटीमीटर का क्यूब कर लो। क्यूब करने का मतलब क्या है, क्यूब करने का मतलब टू को थ्री से मल्टीप्लाई नहीं करना होता, कई बच्चे टू को थ्री से मल्टीप्लाई कर देते, नहीं भाई, टू का क्यूब करना मतलब टू का पावर थ्री का मतलब होता है टू को थ्री बार मल्टीप्लाई करना, टू को थ्री बार मल्टीप्लाई करना, टू को थ्री बार मल्टीप्लाई कर दिए तो कितना आ गया, एट आ गया। तो आपका आंसर क्या होगा, आपका आंसर ए होगा, ठीक है, ये आपका राइट आंसर हो गया, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलो पहला क्वेश्चन दिया है, in figure triangle ABC, B A C B C A कितना दिया है, फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव दिया है, ए सी जो है two root two, then find A B. A B अपने को फाइंड करना है, ए बी कहाँ दिया, ये साइड अपने को फाइंड करना है, ठीक है, ये साइड अपने को फाइंड करना है। तो कैसे फाइंड करोगे बताओ, अपने पास क्या दिया है, ए सी दिया अपने पास, ठीक है। तो सबसे पहले आप लिखोगे in triangle A B C, angle A B C कितना दिया है, angle A B C ninety degree दिया है, और दो चीज़ें और दिया है, B A C B C A ये दिया है, वो भी लिख लो आप। तो हमने क्या करना है, बी ए सी और बी ए सी फोर्टी फाइव दिया, हमने लिख दिया, ओके। अब इसके बाद क्या करना है, ये हो गया, तो हम लोग बोल सकते हैं ट्राइंगल क्या है, फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव नाइन्टी का राइट एंगल ट्राइंगल है, ठीक है। तो हम लोग बोलेंगे therefore ठीक है, triangle A B C is a 45 45 90 right angle triangle, ठीक है, राइट एंगल ट्रायंगल है। तो हम लोग लगा सकते हैं 45 45 90 का थ्योरम का यूज कर सकते हैं। तो क्या होता है, हम लोगों को मालूम है कि हाइपोटेनस जो होता है यानी कि एसी है ना, एसी जो होता है वन अपॉन रूट टू होता है, किसका, ए बी का, है ना। 45, जो 45 के सामने वाला साइड होता है वो वन अपॉन रूट टू होता है किसका, हाइपोटेनस का, यानी कि एसी का। हाइपोटेनस किसको बोलते हैं, 90 के सामने वाला जो साइड होता है उसको हाइपोटेनस बोलते हैं, ठीक है। अब 45 के सामने मतलब या तो ए बी की बात कर लो या तो बी सी की बात कर लो, क्योंकि यहाँ भी 45 इसके सामने ए बी हो गया, ये 45 इसके सामने वाला बी सी, दोनों मतलब इक्वल होगा, है ना, दोनों क्या होगा, इक्वल होगा। तो यहाँ पे लिखोगे रीजन क्या दे सकते हैं, अपोजिट, अपोजिट साइड ऑफ 45 डिग्री, ठीक है, ये आपने लिख दिया। अब एसी फाइंड करना है और अपने पास, आ, एसी दिया हुआ, सॉरी एसी दिया हुआ, ए बी फाइंड करना अपने को। तो यहाँ पे क्या लिखोगे, एसी कितना हमारे पास टू रूट टू, तो हमने लिख दिया टू रूट टू, दोनों कैंसिल हो सकता है, कैंसिल कर दो आप, रूट टू से रूट टू कैंसिल हो गया तो आंसर आया टू, ए बी आ गया अपने पास टू सेंटीमीटर। यही आपको फाइंड करना था, तो इस तरह से आपको लिखना है, ठीक है। मेरे ख्याल से सबको समझ में आ गया होगा। आपको ये फॉर्मूला लिखना है, याद रखिए, अपोजिट साइड जो होता है, है ना, अगर आपको 45 के अपोजिट साइड बोलेगा तो 45 का जो अपोजिट साइड होता है वो मालूम करने के लिए आपको ये फॉर्मूला लगेगा, ए बी इक्वल टू क्या होगा, वन अपॉन रूट टू, है ना, one upon root two. Hypotenuse का क्या होता है, वन अपॉन रूट टू होता है। कौन सा साइड, 45 के सामने वाला साइड, ठीक है, 45 के सामने वाला साइड क्या होता है, हाइपोटेनस का वन अपॉन रूट टू होता है। ये क्लियर हो गया। इसी तरह अगर 30 के सामने बोलेंगे तो 30 के सामने वाला क्या होता है, वन अपॉन टू होता है हाइपोटेनस। इसी तरह 60 के सामने वाला, जब 30 लगाओगे तो 60 भी उसी में आएगा, 30 60 90 एंगल ट्रायंगल वो हो गया, तो वो होता है root three upon two hypotenuse का, वो क्या होता है, हाइपोटेनस का वन अपॉन रूट टू होता है। तो इसका साइड 60 के सामने वाला साइड, 30 के सामने वाला जो साइड होता है, ये इस तरह से निकाला जाता है। क्लियर। अब ये फिगर में इसको सॉल्व करना है, कैसे सॉल्व करोगे, in the figure O is the centre, O क्या है, सेंटर है, पी क्यू आर जो है इंस्क्राइब्ड एंगल है, P Q R intercepted R P X R, major angle arc जो दिया है 80 दिया है, आर्क पी एक्स आर, ये जो दिया आपको कितना दिया, 80 दिया है। Find the measure of P Q R, P Q R अपने को फाइंड करना है, कौन सा फाइंड करना है, P Q R, P Q R कहाँ है, पी क्यू आर, तो हम लोग लिखेंगे पी क्यू आर, ये फाइंड करना है, वन अपॉन टू होगा, है ना, ये क्या होगा वन अपॉन टू, इसको यहाँ लिखता हूँ, angle angle P Q R ये फाइंड करना है। तो यहाँ लिखोगे ये हा होगा, हाफ किसका होगा, major arc P X R का हाफ होगा। पी एक्स का क्या होता, ये सामने वाला जो है ना आर्क, इसका क्या होता है, ये हाफ होता है। इसको बोलते हैं इंस्क्राइब्ड एंगल थ्योरम। क्या बोलते हैं, inscribed angle theorem, inscribed angle theorem. तो आपको क्या लिखना है, इंस्क्राइब्ड एंगल थ्योरम। तो आप लिख दो वैल्यू, यहाँ पे कितना होगा भाई, वन अपॉइंट टू है, ये कितना था, एटी था, डिवाइड कर दो तो कितना आ गया, फोर्टी, कितना आ गया, फोर्टी। तो आपका आंसर कितना हो गया, फोर्टी। तो major angle, angle P Q R निकालना, तो एंगल पी क्यू आर कितना आ गया, फोर्टी आ गया। बस इतना ही करना था। स्क्रीनशॉट ले लो। अब ये क्वेश्चन देखो, the length of the longest chord of the circle is eight centimetre, find it is radius. ठीक है, क्या length of the longest chord of the circle, तो यहाँ आप लिखोगे since longest, longest chord of circle, circle is diameter. ठीक है, ये आपको याद होना चाहिए। जो सबसे लॉन्गेस्ट कॉर्ड होता है सर्कल का वो क्या होता है, डायमीटर होता है। क्लियर। तो देयरफॉर डी इक्वल टू कितना आ गया, एट सेंटीमीटर। और आर क्या होता है, सभी को मालूम है, डी का हाफ होता है। आर क्या होता है, डी का हाफ करोगे तो रेडियस निकल जाता है। तो एट को डिवाइड कर दो टू से, तो आंसर आ गया आर इक्वल टू फोर सेंटीमीटर आ गया। ठीक है, फोर सेंटीमीटर ये आपका मिल गया। इस तरीके से आपने निकाल लिया। ओके, अब आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। Write the coordinates of point of intersection of line X and Y. ठीक है, तो यहाँ पे लिखोगे ये सेंटेंस पूरा देखो, यहाँ से लेकर यहाँ तक लिखोगे, the coordinates of point of intersection of line X and Y, पूरा यहाँ तक लिख दो, यहाँ तक पूरा लिख दो, ये पूरा यहाँ तक लिख दोगे। क्लियर। और यहाँ पे स्टार्ट करोगे द से, the coordinates of point of intersection of line X and Y, इसके बाद लिखोगे इज, क्या लिखोगे, इज। इज लिखने के बाद टू माइनस थ्री हो गया आंसर। क्लियर, बस इतना ही काफी था। ये होता है, यहाँ पे प्लेस किसका होता है, एक्स का होता है, यहाँ पे प्लेस आपको मालूम होगा वाई का होता है। ये प्लेस एक्स का, आ, वाई का, ये क्या होता है, एक्स, आ, यहाँ पे एक्स और ये वाई का प्लेस होता है। ठीक है, तो यहाँ पे आपका कंप्लीट हो गया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।